इंटरनेट क्या है आज हम बात करने वाले इंटरनेट के बारे में जैसे के आज कल हर एक परसन बहुत अच्छे से वाकिफ है कि इंटरनेट के बिना आज कल कोई भी काम हो पाना difficult है बलकि एक तरह से देखा जाए तो हम सभी आज हर काम के लिए इंटरनेट पर डिपेंड हो गए हैं इंटरनेट ने हमाई सुसाइटी का लाइफस्टैली चेंज करके रख दिया है आज मैं इसी टॉपिक को आपके सामने बहुत ही easy language में लेकर आई हूँ जैसे कि आप इससे अच्छे से समझ सकें इससे जान सकें इंटरनेट क्या है इसका यूज कहां कहां होता है इसके advantages and disadvantages क्या है इंटरनेट का full form interconnected computer network है इंटरनेट को network of networks भी कहते हैं मतलब ये छोटे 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 network से मिल कर बना है एक बहुत बड़ा network बना है जिसकी help से world के सभी computer और mobiles एक दूसरे से connect रहते हैं और common people को आपस में बाच्चीत communicate करने की facility provide करता है मजीद ये के internet एक दूसरे से जुड़े कई computers का जाल है जो router and server के medium से world के किसी भी computer को आपस में connect करता है बलके easy language में हम ये कह सकते हैं कि जब information को एक computer से दूसरे computer में send और receive करने के लिए TCP by IP protocol के medium से जो relation create किया जाता है उस relation को internet कहते हैं internet एक ऐसा source है जिसका use करके कोई भी person किसी दूसरे person को चाहे वो कितने ही मिलो दूर क्यों ना हो उसे easily बातचीत कर सकते है और उसे emails, videos, images और कोई भी file easily send and receive कर सकते है internet को पहले औरपॉनेंट के नाम से जाना जाता था जिसका invention 1969 सेंचुरी में कैलिफॉर्णिया के लियोनर्ड कैलिनॉर्ड ने किया था इस तरह की मजीद मालूमाती वीडियोस चानने के लिए हमारे साथ बने रहिए only on you educate online earning and skills training hub ड़्येए जाकः माल है democratic जास्थ तरह कोई सकते है कि में पहलें ने रहिए कि में अयम से Может सांगा जाना जास्थ का जा रही है जाद meant that fans awake